नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है चार अगस्त बुधवार शाम सवा सात बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। राजस्थान में मंत्रिमंडल विस्तार और फेरबदल की कवायद के साथ साथ संसदीय सचिव बनाए जाने का फॉर्मूला भी तैयार कर लिया गया है। मंत्रिमंडल में पहली बार जीत कर आने वाले विधायकों को मंत्रिमंडल और राजनीतिक नियुक्तियों में जगह नहीं देने के फॉर्मूले के तहत अब ऐसे विधायकों को संसदीय सचिव बनाने की तैयारी की जा रही है। यानी गहलोत पायलट कैंप के युवा विधायकों के अलावा बसपा से आने वाले कुछ विधायकों और मंत्रिमंडल में जगह नहीं हासिल करने वाले निर्दलीय विधायकों को संसदीय सचिव का पद दिया जा सकता है। राजस्थान के ग्रामीण अंचल में नई रोजगार संभावनाओं का सृजन कौशल से होगा। इस पहल के तहत गहलोत सरकार दस हजार ग्राम पंचायतों में 10 लाख युवाओं के स्किल को निखारेगी। इससे न केवल स्थानीय स्तर पर रोजगार और औद्योगिक संभावनाओं को मजबूती मिलेगी, साथ ही गांवों से शहरों की ओर हो रहा पलायन भी रुक सकेगा। ग्रामीण युवाओं की ब्रेन स्टॉर्मिंग को राजस्थान के भावी विकास की तस्वीर से जोड़कर देखा जा रहा है। राजस्थान के एसीबी घूसखोरों के खिलाफ पूरी तरह से एक्शन मोड में है। घूसखोरी की बड़ी मछली से लेकर छोटी मछली को जीरो टॉलरेंस नीति के साथ राजस्थान एसीबी दबोच रही है। आलम यह है कि राज्य सरकार को ठेंगा दिखाते हुए भ्रष्टाचार का मकड़जाल बुनने वाले घूसखोर अधिकारी, कर्मचारी और दलालों में एसीबी ने हड़कंप पैदा कर दिया है। कोरोना के चलते इस साल देश में सीबीएसई और आरबीएसई में बारहवीं के विद्यार्थियों को अंकों के फॉर्मूले के आधार पर प्रमोट किया गया। बारहवीं के विद्यार्थियों को प्रमोट करने का नतीजा ये रहा है कि चाहे सीबीएसई हो या फिर आरबीएसई, बारहवीं कक्षा में परिणाम निन्यानवे फीसदी से ज़्यादा रहा। वहीं राजस्थान में करीब एक लाख से ज़्यादा परीक्षार्थी प्रथम श्रेणी से पास हुए हैं। साथ ही करीब 15 से 20 फीसदी बच्चों ने शत प्रतिशत अंक हासिल किए हैं। ऐसे में इस बार राजस्थान विश्वविद्यालय के चारों ही संगठक कॉलेजों में एडमिशन के कट ऑफ छियानवे से सत्तानवे फीसदी तक जाने की संभावना है। पिछले चार दिनों से लगातार हो रही बारिश का पानी अब रेलवे ट्रैक तक भी पहुंच गया है। इस कारण रेलवे ने भी अलर्ट जारी कर दिया है। कोटा मंडल में भी कई ट्रेनों के बाधित होने की संभावना है। कोटा सवाई माधोपुर रेलखंड में रेलवे ट्रैक के ऊपर बारिश का पानी आ जाने के कारण रेल संरक्षा एवं यात्री सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए रेल प्रशासन ने बुधवार को जयपुर से रवाना होकर मुंबई सेंट्रल की ओर जाने वाली गाड़ी संख्या शून्य दो नौ पाँच छः जयपुर मुंबई सुपरफास्ट को परिवर्तित मार्ग अजमेर चित्तौड़गढ़ कोटा नागदा होकर चलाने का निर्णय लिया है। चित्तौड़गढ़ जिले में मंगलवार रात से लगातार बारिश हुई है। कई इलाकों में रिमझिम तो कई इलाकों में झमाझम बारिश हुई। जिले के रावतभाटा और भैंसरोडगढ़ क्षेत्र में सुबह आठ बजे तक 125 एमएम बारिश हुई। रावतभाटा और भैंसरोडगढ़ में जमकर बरसात होने पर ब्राह्मणी नदी उफान पर आ गई। वहीं ब्राह्मणी नदी के किनारे धांग दमऊ कला गांव के खेत में दो महिलाएं और एक व्यक्ति फंस गए।
डूंगरपुर जिले में कोविड स्वास्थ्य सहायक भर्ती के अभ्यर्थियों ने बुधवार को मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी कार्यालय के सामने प्रदर्शन किया। दस्तावेज सत्यापन के 18 दिन बीतने के बाद भी पदस्थापन आदेश नहीं मिलने से अभ्यर्थी आक्रोशित हैं। उन्होंने प्रशासन से जल्द से जल्द भर्ती प्रक्रिया पूरी करने की मांग की है। जिले के कोविड स्वास्थ्य सहायक भर्ती में शामिल अभ्यर्थी बुधवार सुबह सीएमएचओ कार्यालय के सामने एकत्रित हुए और आक्रोश जताया। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत और सचिन पायलट की खींचतान की वजह से जिला और ब्लॉक स्तर पर कांग्रेस संगठन में साल भर से नियुक्तियां अटकी है। जिलाध्यक्षों के नामों की घोषणा एक बार फिर अटकने के आसार बन गए हैं। मंत्रिमंडल फेरबदल में हो रही देरी का असर जिला और ब्लॉक अध्यक्षों की नियुक्ति पर भी होना तय है। मंत्रिमंडल फेरबदल के चक्कर में अब जिला अध्यक्षों की नियुक्ति प्रक्रिया को रणनीति के तहत रोक दिया है। अब इस प्रक्रिया में और वक्त लगने के आसार हैं। सामान्य प्रशासन विभाग की प्रमुख शासन सचिव गायत्री ए राठौर ने विभागीय अधिकारियों को आपसी समन्वय से कार्य करते हुए स्वतंत्रता दिवस समारोह की तैयारियां तय समय पर पूरी करने के निर्देश दिए। राठौड़ बुधवार को यहां शासन सचिवालय में 15 अगस्त को सवाई मानसिंह स्टेडियम में आयोजित होने वाले राज्य स्तरीय समारोह की तैयारियों की समीक्षा कर रही थी। प्रमुख शासन सचिव ने कहा कि सभी विभाग बरसात के मौसम एवं कोविड को ध्यान में रखते हुए समय पर तैयारियां सुनिश्चित करें। राजस्थान के अल्पसंख्यक समुदाय की मेधावी छात्राओं की शिक्षा के प्रति प्रोत्साहित करने के लिए राज्य सरकार की कालीबाई भील मेधावी छात्रा स्कूटी योजना के तहत स्कूटी देगी। अल्पसंख्यक मामलात, वक्फ एवं जन अभाव अभियोग निराकरण मंत्री शाले मोहम्मद ने बताया कि राज्य सरकार अल्पसंख्यक वर्ग के किसान एवं उत्थान के लिए हर संभव प्रयास कर रही है। विभाग ने अल्पसंख्यक मेधावी छात्राओं के लिए स्कूटी देने की कवायद शुरू कर दी है। प्रदेश की 750 मेधावी छात्राओं को स्कूटी दी जाएगी। जैसलमेर जिले में जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने तेरह वर्ग किलोमीटर से भी अधिक क्षेत्र में लाइमस्टोन के भंडारों की खोज की है। रिपोर्ट के अनुसार जैसलमेर के लखमानों की ढाणी में 4.60 वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में करीब 18.012 मिलियन टन ए, जैसलमेर के ही कुइयाला साउथ में 3.20 वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में उनतीस पॉइंट बयासी मिलियन टन ए, जैसलमेर के ही मियों की ढाणी ईस्ट ब्लॉक के ढाई वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में सतासठ पॉइंट जीरो तीन तीन मिलियन टन और मियों की ढाणी नॉर्थ में दो सौ पॉइंट सैंतीस million ton cement grade limestone के भंडार होने की संभावना रिपोर्ट दी है। जैसलमेर जिले में मंगलवार को 18 साल से ऊपर के लोगों को कोविशील्ड की दूसरी डोज पहली बार लगाई गई। इसके चलते वैक्सीनेशन केंद्रों पर भारी भीड़ उमड़ी। जिला मुख्यालय पर होम्योपैथी अस्पताल और गांधी कॉलोनी स्थित चिकित्सा केंद्र पर कोविशील्ड की पहली और दूसरी डोज लगाई गई। वहीं गफूर भट्टा पीएचसी पर कोवैक्सीन का टीका लगाया गया। ऐसे ही जिले के लगभग सभी पीएचसी व सीएचसी में वैक्सीनेशन का कार्य किया गया।
हॉकी इंडिया के अध्यक्ष ज्ञानेंद्रो निगोम्बम के मंगलवार उदयपुर आगमन पर खिलाड़ियों ने एयरपोर्ट पर स्वागत किया। वे यहां तीन दिवसीय प्रवास पर हैं। इस दौरान उदयपुर संभाग में हॉकी के वातावरण को सुदृढ़ करने को लेकर कार्य योजना तैयार की जाएगी। हॉकी उदयपुर के सचिव डॉक्टर कुलदीप सिंह झाला ने बताया कि अध्यक्ष निगोम्बम नाथद्वारा में श्रीनाथ जी के दर्शन कर भारतीय हॉकी टीमों के पदक के लिए प्रार्थना किए। इस बीच उन्होंने हल्दी घाटी का भ्रमण भी किया। उदयपुर के एमबी हॉस्पिटल के सुपर स्पेशलिटी ब्लॉक में वैक्सीनेशन के दौरान दो सौ रुपये लेकर एक व्यक्ति को टीका लगवाने के मामले में नई बात सामने आई है। जिसने वैक्सीन लगवाने के नाम पर रुपए लिए वो नाबालिग निकला। जहां टीकाकरण की व्यवस्था में खामी दिख रही है, वहीं अस्पताल में मैन पावर उपलब्ध कराने वाली कॉन्ट्रैक्टर एजेंसियों की व्यवस्था पर भी सवाल खड़ा हो रहा है। सीकर जिले की रामगढ़ सेठान पुलिस ने बिजली निगम के खंभे चुराने के चार आरोपियों को गिरफ्तार किया है। आरोपी करौली के गढ़मोरा थाना इलाके के सागरपुर के राम सिंह और दीपक व दयाराम तथा नरेंद्र हैं। इनमें से राम सिंह व नरेंद्र सिंह दोनों भाई हैं। आरोपी खंभे लगाने की मशीन लगी ट्रैक्टर ट्रॉली की मदद से रात को खंभे चुराते थे। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।
SBT News के और भी वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।